हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका आज की इस वीडियो में part two weekly current affairs from Giriraj पत्रिका। तो आज की इस वीडियो में डिस्कस करेंगे Giriraj पत्रिका को। तो इस बार की जो Giriraj पत्रिका है इसमें उतने ज़्यादा क्वेश्चन आंसर नहीं थे, क्योंकि अभी 11 December 2023 को Himachal Pradesh सरकार का एक वर्ष पूरा हो चुका है, जिस कारण इस पत्रिका में पूरे के पूरे जो कामकाज एक साल में हुए हैं, जो भी स्कीम्स है वो सारी डिस्कस की गई थी। बाकी वीडियो की इंपॉर्टेंस रहती है Himachal Pradesh competitive exams के लिए, आपको ये वीडियो एंड तक ध्यान से देखनी है और पूरी वीडियो हम डिस्कस करेंगे जो भी स्कीम्स है एक साल के अंदर Himachal Pradesh सरकार की। ठीक है, इससे आपका रिवीजन भी हो जाएगा, वीडियो आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेगी, चाहे Hp patwari हो, HP police, HP forest guard and other competitive exams के लिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर वन के साथ में। तो क्वेश्चन नंबर वन क्या बात करता है, इसमें सीधी सी सीधी बात होती है, हिमाचल के किस जिले को पर्यटन राजधानी के रूप में विकसित किया जाएगा। आंसर है कांगड़ा डिस्ट्रिक्ट को। तो बिल्कुल सी सिंपल जानकारी के साथ हम इसको पकड़ सकते हैं। Himachal Pradesh सरकार कांगड़ा जिले को पर्यटन राजधानी के रूप में विकसित करने की योजना बना रही है और साथ में नगरोटा में नौराखड्ड में एक थीम आधारित सैटेलाइट, सैटेलाइट गांव बनाने की भी योजना यहाँ पे बनाई जा रही है। बाकी सरकार जो है Himachal Pradesh को दूसरे राज्यों के साथ कनेक्ट करने भी कनेक्ट करने की कोशिश कर रही है। ठीक है, नेक्स्ट हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर टू। निषाद कुमार ने एशियाई पैरा गेम्स 2023 में निम्नलिखित में से किस खेल में स्वर्ण पदक जीता? तो यहाँ पे वही आंसर है हाई जंप में जीता है। और बाकी आपको पता होना चाहिए निषाद कुमार जी कहाँ के रहने वाले हैं, ये ऊना डिस्ट्रिक्ट के है। ठीक है, नेक्स्ट हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री की। बेसहारा और गरीब लड़कियों को मुख्यमंत्री कन्यादान योजना के तहत कितने रुपए की वित्तीय सहायता प्रदान की जाती है? तो मुख्यमंत्री कन्यादान योजना के तहत इक्यावन हजार की राशि दी जाती है गरीब लड़कियों को। तो इसमें कुछ जानकारी इस तरह से है, Himachal Pradesh में मुख्यमंत्री कन्या दान योजना एक ऐसी योजना है जो पात्र लड़कियों को उनके परिवारों को विभिन्न लाभ और सुविधाएं प्रदान करती है और इसमें शादी के खर्च के लिए इक्यावन हजार रुपये आर्थिक सहायता प्रदान करने के लिए दिए जाते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फोर, हिमगंगा योजना के तहत कितनी राशि खर्च होगी? तो ठीक है, तो इसमें 500 करोड़ की राशि खर्च होगी। बाकी हिमगंगा योजना क्या है? हिमगंगा योजना Himachal Pradesh सरकार के द्वारा चलाई गई एक ऐसी योजना है जिसमें डेयरी इंडस्ट्री को बढ़ावा दिया जा रहा है। डेयरी इंडस्ट्री का मतलब है दूध उत्पादन वाले जो इंडस्ट्री है उनके लिए यहाँ पे बढ़ावा दिया जा रहा है। साथ में जो भी डेयरी फार्मिंग से जुड़े लोग हैं उनको 30 लाख रुपए तक का यहाँ पे लोन उचित ब्याज पर दिया जाता है। तो पूरा का पूरा यहाँ पे देखा जाए तो हिमगंगा योजना का रिलेशन जो है दूध उत्पादन से है। ठीक है, एक दूसरी योजना आती है हिम उन्नति। हिम यो-, हिम उन्नति योजना जो है कृषि से रिलेटेड है और साथ में दूध उत्पादन से भी रिलेटेड है। तो इतना सा आपको ध्यान रखना है, दूध से रिलेटेड दो योजना Himachal Pradesh में है, हिमगंगा योजना और हिम उन्नति योजना। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव। Himachal Pradesh सरकार मुख्यमंत्री एकल नारी आवास योजना के तहत हिमाचल में महिलाओं को घर बनाने के लिए कितनी वित्तीय सहायता प्रदान करेगी? तो वही आंसर है डेढ़ लाख तक की राशि यहाँ पे प्रदान की जाएगी। Himachal Pradesh सरकार की मुख्यमंत्री एकल नारी आवास योजना के तहत घर बनाने के लिए डेढ़ लाख रुपए वित्तीय सहायता दी जाएगी, जो भी इसमें पात्र महिला होगी। तो बाकी यहाँ पे टारगेट भी रखा गया है कि इस योजना का लाभ राज्य की करीब सात हजार महिलाओं को मिलेगा। ठीक है, तो नेक्स्ट हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स की। जल जीवन मिशन के अंतर्गत Himachal Pradesh में कुल कितने ग्रामीण परिवारों के घरों तक नल से जल पहुंचाया जा चुका है?
इसका आंसर है सतारह दशमलव जीरो आठ लाख, यानी कि सेवनटीन पॉइंट जीरो आठ लाख घरों तक जल पहुंचाया गया है नल के थ्रू। तो बाकी आपको ये भी फैक्ट पता होना चाहिए, Himachal Pradesh देश का पहला राज्य है जहाँ पे हंड्रेड परसेंट घरों तक नल के थ्रू जल पहुंचाया गया है। बाकी यहाँ पे टारगेट है सतारह पॉइंट जीरो आठ लाख घरों को पीने का पानी नलों के जरिए पहुंचाया जाएगा। ठीक है, ये भी बात 2023 में की गई। नेक्स्ट हम देखते हैं question number seven, doctor Y S Parmar विद्यार्थी ऋण योजना के अंतर्गत तकनीकी शिक्षा के लिए कितने परसेंट ब्याज पर ऋण उपलब्ध उपलब्ध करवाया जाएगा? तो आंसर है भाई एक परसेंट इंटरेस्ट रेट पे जो है लोन दिया जाएगा इस योजना के अंतर्गत। तो इस योजना में क्या कहा गया है, बिल्कुल सिंपल सी बात है, लोन की राशि है बीस लाख रुपए, तो बीस लाख रुपए का लोन मात्र एक परसेंट ब्याज पर ही उपलब्ध करवाया जाएगा, जिस कारण जो गरीब परिवार के बच्चे हैं वो भी उच्च शिक्षा का लाभ उठा सकते हैं। तो ये थी योजना डॉक्टर यशवंत सिंह परमार विद्यार्थी ऋण योजना। ठीक है, नेक्स्ट हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर एट की। महिलाओं के विवाह की जो आयु है इक्कीस वर्ष तक बढ़ाने के लिए Himachal Pradesh सरकार द्वारा गठित समिति के अध्यक्ष कौन है? आंसर है एम सुधा देवी। तो एम सुधा देवी को अभी हाल ही में अध्यक्ष बनाया गया है। ठीक है, तो इसमें मुख्यमंत्री सुखविंदर सुक्खू ने निर-, इनके निर्देश पर Himachal Pradesh में लड़कियों की शादी की उम्र बढ़ाने के दृष्टिगत विभिन्न पहलुओं, पहलुओं पर विचार विमर्श करने के लिए कमेटी का गठन किया गया और जिसके अध्यक्ष बनाया गया है एम सुधा देवी को। और सिंपल सी स्टेटमेंट है, हिमाचल में अब अठारह नहीं इक्कीस साल उम्र होगी बेटियों की शादी की, तो सुक्खू सरकार ने ये कहा है। नेक्स्ट हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन की। बिल्कुल सिंपल है, Himachal Pradesh सरकार द्वारा बीस हजार मेधावी छात्रों को ई स्कूटी खरीदने पर कितनी सब्सिडी दी जा रही है? आंसर है भाई पच्चीस हजार सब्सिडी दी जाएगी मेधावी छात्रों को। तो बीस हजार मेधावी छात्रों की बात हो रही है और इनको पच्चीस हजार की सब्सिडी मिलेगी इलेक्ट्रिक स्कूटी खरीदने पर। अब होगा क्या, जब इलेक्ट्रिक स्कूटी खरीदेंगे इससे क्या हो रहा है, इससे एक तो ग्रीन स्टेट बनने में भी आसानी रहेगी, साथ में सब्सिडी सिर्फ उन्हीं छात्रों को मिलेगी जो Himachal Pradesh के अंदर पढ़े हैं। ठीक है, तो इतनी सी आपको ध्यान में रखना है। बाकी इसके अलावा छात्राओं को उच्च शिक्षा हासिल करने में भी प्रोत्साहन मिलेगा, तो ये इसके एडवांटेज रहेंगे ई स्कूटी सब्सिडी के। ठीक है, नेक्स्ट हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर टेन की। बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन, Himachal Pradesh सरकार द्वारा शराब की हर बोतल पर कितने रुपए का मिल्क सेस लगाया गया है? आंसर है भाई दस रुपए का मिल्क सेस लगाया गया है। अब होगा क्या, इस मिल्क सेस लगाने से सिंपल सी बात कही गई है Himachal Pradesh सरकार ने, जो भी शराब की हर बोतल है उस पर दस रुपए का मिल्क सेस लगाया गया है। इस सेस से क्या होगा, साल का सौ करोड़, साल का सौ करोड़ की कमाई होगी और इस पैसे का इस्तेमाल जो है दुग्ध उत्पादकों की आय बढ़ाने में किया जाएगा। तो ये कुछ बातें इसमें कही गई हैं। ठीक है, नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर इलेवन, Himachal Pradesh में जनजातीय क्षेत्र विकास कार्यक्रम के तहत कितने करोड़ रुपए व्यय किए जा रहे हैं? ठीक है, यानी कि ट्राइबल एरिया डेवलपमेंट प्रोग्राम के अंतर्गत कितने रुपए खर्च किए जाएंगे? आंसर है आठ सौ सत्तावन करोड़। तो देखिए ये जानकारी अभी दी है मंत्री हैं जगत सिंह नेगी जी, ये मंत्री हैं Himachal Pradesh के राजस्व और जनजातीय विकास मंत्री। तो यहाँ से आपको ये क्वेश्चन पता होना चाहिए, Himachal Pradesh के राजस्व और जनजातीय विकास मंत्री कौन है? जगत सिंह नेगी हैं। इन्होंने सोलह December दो हज़ार तेरह को तेरह को जानकारी देते हुए कहा कि Himachal Pradesh में जनजातीय क्षेत्र विकास कार्यक्रम के तहत आठ सौ सत्तावन करोड़ रुपए खर्च किए जा रहे हैं, ठीक है, ट्राइबल एरिया डेवलपमेंट प्रोग्राम के लिए। इसको आप बोल सकते हो शॉर्ट में T A T A D P, tribal area development programme, ठीक है। इतने पैसे इसके लिए खर्च किए जा रहे हैं ट्राइबल एरिया को डेवलप करने के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, कितनी जो है Himachal Pradesh में इको टूरिज्म साइट्स अभी आइडेंटिफाई की गई हैं? तो इसका आंसर है टोटल ग्यारह साइट्स। हाल ही में अक्टूबर 2023 की बात करें तो Himachal Pradesh गवर्नमेंट ने total ग्यारह eco tourism site forest area में जो है आइडेंटिफाई की गई हैं और उसमें से ग्यारह में से ये कुछ साइट्स यहाँ पे आपको दिखेगी, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस, ठीक है, कुछ एक और होगी, तो टोटल ग्यारह इको टूरिज्म साइट जो है Himachal Pradesh गवर्नमेंट ने आइडेंटिफाई की गई है, ठीक है। आज का क्वेश्चन आपको है which day is celebrated as world environment day, ठीक है, विश्व पर्यावरण दिवस के रूप में कौन सा दिन मनाया जाता है। साथ में आपको बताना है पहली बार या first time world environment day कब सेलिब्रेट किया गया था। आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी हो और इसी के साथ आपको वीडियो लाइक करना है और चैनल को सब्सक्राइब करना है। आगे भी आपको वीडियो मिलती रहेगी और Himachal Pradesh के ऊपर पूरी एक क्वेश्चन आंसर की सीरीज़, एक प्लेलिस्ट सीरीज़ है, उसको आप चैनल में इजीली देख सकते हो प्लेलिस्ट सेक्शन में जाके। बाकी thanks for watching, keep learning and keep growing and मैं आपसे अगली वीडियो में मिलूंगा नई वीडियो के साथ और नए कंटेंट के साथ में। धन्यवाद।